गदर 2 और OMG2 थियेटर्स में अपने अपने तरीके से धूम मचा रही है। गदर 2 के आगे अपनी जड़े मजबूत बनाये हुए हैं। ऐसे में OMG2 को भी जम्प मिला है और कामकाजी दिन पर यानी की छठे दिन पर फिल्म ने बढ़िया कमाई की है। ऐसे में डे बाई डे दोनों हैं फिल्मों के कलेक्शन में भी हाई लेवल पर ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इस लिहास से गदर टू ने बुद्वार को अपने छठे दिन पर 33.50 करोड की कमाई के साथ सबसे ज़्यादा कमाई कर ली है। फिल्म में 6 दिन बाद टोटल 261.35 करोड की कमाई कर ली है। लेकिन अक्षिकी OMG2 भी गदर टू के साथ ही आई थी और ये भी रेस में बनी हुई है। गदर टू के तुफान के बावजूद भी अक्षिक ये फिल्म काफी अच्छा पफॉर्म कर रही है। इस फिल्म को भी रिलीस हुए 6 दिन हो चुके हैं। और कहा जा रहा है कि फिल्म के 6 दिनों का बॉक्स ओफिस कलेक्शन टोटल 89.27 करोड रुपे हो चुका है। यानि कि फिल्म ने अपने 6 दिन पर 7 करोड रुपे का कलेक्शन करके 80 करोड इंडियन बॉक्स ओफिस पर कमा चुकी है। भले ही अक्षे के फिल्म का कलेक्शन गदर 2 से काफी दूर है लेकिन OMG 2 को भी दर्शकों का काफी प्यार मिला है और फिल्म के मेकर से लेकर स्टार कांस्ट तक फिल्म की सक्सेस से खुश है आपकी जानकारी के लिए बिता दें कि पहले दिन पर जहां गदर 2 ने 40.10 करोड की कमाई कर डाली थी वहीं अक्षे के फिल्म ने 10.56 करोड की ओपनी ले थी इसी के साथ पहले वीकेंड की टोटल कमाई गदर 2 की थी वो डोमेस्टिक बॉंक्स ओफिस पर करीब 135 करोड थी वह पहले वीक में कितने करोड की कमाई करती है साथ ही ये फिल्म पठान के रेकॉर्ड को टच करती है या फ़र नहीं ये भी देखना रहेगा साथ ही अक्षे के फिल्म एंडियन बॉक्स ओफिस पर 100 करोड के कलब में कब तक शामिन होती है ये भी देखने वाली बात रहेगी खेर आप बताएए गदर 2 और OMG 2 में से आपने किस फिल्म को देख ली है